ब्रस्ट अधिकारियों के खिलाफ मोर्चा खोलने वाले समा सेवी मंजू अगरवाल थाने में अपनी ही गिरफतारी देने पहुच गए और ऐसा गन्नी की वज़े उन्होंने बताया कि ब्रस्ट अधिकारियों द्वारा उनके खिलाफ फरजी FIR थाने में दर्श कराई गई ह मंजू अगरवाल ने अपनी गिरफतारी देने पर कहा कि उनका और उनके साथियों का ख्रशी उपज मंडी के अधिकारियों से किसी बात पर विकास हुआ था इसनी शिकायट थाने में की गई थी अब वो खुद अपनी गिरफतारी देने थाने आये हुए हैं मन्जु ने विवात के बारे में बताया कि वो अपने साथियों के साथ मिलकर ब्रस्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने के लिए मंडी गए हुए थे वहाँ पर उनके बहस अधिकारियों से हुई जिसके बाद उनके खिलाफ फरजी FIR दर्च कराई गई मन्जु ने कहा कि मुझे बिलकुल भी खेद नहीं यदि कोई वीडियो या साक्षी मेरे खिलाफ दिये जाते हैं तो मैं अपना जुर्म सुईकार करूंगा अनेता इसकी जाच की जाए और दोशियों के विरुद सक्त कारवाई की जाए वहीं इस मामले में CSP का कहना है कि माम अब पताई है फाइदी मुकादमा दैज होने के बाद कहीं काउंटर हो इसलिए में बिया गुलामी की विया पहले ही हम द्रेस में आ गया गरीब है फटे चिते कपड़ा है अंदा से बिलेड निकलना है विया खून कपड़ों में छपा हुआ है भी यहां पर शाष्की अपरा पंजीबत किया गया है इसमें उनके साथ हेकूर का साथी है जो दूलोगाई फिलाव इसमें अभी उनको यहां से नोटिस पर शोड़ दिया गया है और अगरी मिवेशा जा जा देचा जा वहां यह वहां कुद आया थे और इसमें पिर मंडी के जो कर्मचारियों के जिसके बाद उन पर उन पर अप्रास में जिवनक्षे में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूटी मतलब कुछ साल बाद से रेगुलर इंकम I see LIC LIC के अन्यूटी प्लान्स दिद अन्यूटी ऑप्शिन्स और नियमित इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी LIC हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले है हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्य का अन्यूशा दखलनी उस आपके हख्रें आप देख रहे हैं दखलनी उस